वाखेट आपका इस सेशन में जा पर आपन स्टाफ करने वाले है फिस्ट वी जी हाँ आपको चालू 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 पॉलिक लेट गेंट बड़ा ही इंपोर्टेंट चैटर है मैं बता दू हर अटेंप्ट में यह दस माक का इसको आना ही आना है जी हाँ हाँ तो बहुत इंपोर्टेंट है एंड डेफिनिटली है वेरी वेरी गुड प्रक्टिकली भी यूज होता है तो तुम लोग अभी इकनोमिक टाइम्स पड़ोगे कभी जिन्दगी में तो यह मर्जर्ण अक्विजिशन की बाते तुम्हारे को काफी काफी दिखेंगी यह क करूंगा और फिर स्टार्ट करेंगे अपन सेशन बाकि यह चाप्टर इतना वास्ट मतलब यह कॉंसेप्ट इतना सही है ना मर्जर्ण अक्विजिशन के मतलब मैं खली एक तीम घंटे का सेशन के मर्जर्ण अक्विजिशन को समझाने में डाल दू बट कही ना कही अपने तो लेट स्टार्ट अभी ऑन टार आप लोग मुझे बता सकते हैं क्या होता है कि मैं यहां बिए यूज करने वाला आपको बताना है कि इसमें से आपको कौन सा टर्म बता है और आपको आईरी बता ओंब यह वर्ड इंटर चेंजेवली भी यूज होते हैं तो आज मैं के बारे में जो इस चैप्टर का नाम है मुर्जर्स अक्विजिशिएंस कॉर्परेट री स्टॉक्चरिंग सबसे पहला आता है मुझे अग्जांपल आप चाहेंगे मुझे तुम ने वर्ट तो सुना है इंटर में चैप्टर यह तुम्हारा क्या बात है में बहुत बढ़िया तो अमाल्गमेशन ऑफ टू एंटीटीटीज तो जब आपकी शादी होती है तो अमाल्गमेशन ऑफ टू एंटीटीज हो रहा है ऑपा ऑपा दो दिल एक जान तो क्या हो रहा है merger marriage merger marriage याद रहेगा हमाल commission of two entities A and B combine their business then it's merger G and Sony okay okay so simple understanding के लिए अपने इदर लिख दिया A plus B is equal to AB अब कोई बता सकते हैं Indian context में कुछ examples मैं आप लो कोई international context के example देता हम बहुत फेमस है यह ExxonMobil boss world ka top oil producer with world ka second oil best oil producer one and two combine हो गया बो और दाम बना दिया ExxonMobil that was one of the biggest mergers of its time one of the biggest mergers of its time अब यह बोलो चल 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 तुम बताओ डाइबॉर्स means डी मर्जर वा बिटा वा मुझे अश्क पता नहीं था क्यों को इस गली में जाना ही नहीं है हमने तो उसी के बारे में पढ़ाया है वह मर्जर क्या बोलते हो तो में अपने को समझ में आ गया और को एक्जांपल दे सकते हैं क्या इसका देखते हैं थोड़ा तो तुम लोग ग्यान पहलो यार चल और मैं एक्जांपल देखता हूं ग्लैक्सोश्पित-ख्लाइब दोनों मिलां के या फारमा में ये और ब्रेब कंपनी क्याणने का मतलब यैक कंपनी और बी कंपनी में साधी हो गई दोनों मिला के बन गए अबी कंपनी क्लियर अवर्ण जी चलते हैं सेकंड के ऊपर अक्वुजिशन क्या होता है अक्वुजिशन क्या होता है कोई बताएगा मुझे जोन बता बटार बंगए दिजनी होट्स्टार इस अंग अक्व होट्स तार इस और गोगोग ने नहीं है एक ज में आप ने उसको लिए प्लास होट्स टार बन गए दिजनी और और लिखने का ताम नहीं है चलो फड़ा पर लिख लो फड़ा पर लिख लो फड़ा पर लिख लो स्टार्ट कमाल चलो डन हो गया आप अपी करके next acquisitions acquisition क्या होगा अपर लोगो लिख वा रहा हूं क्या होता है मर्जर्स amalgamation of two entities अब acquisition क्या होगा आइधिंक तुम लोग का भी idea आ रहा होगा लिखो acquire करना नाम से बता चल रहा है the act of acquiring overtaking of particular entity so the act of acquiring slash overtaking per particular entity is called as acquisitions is called as acquisition example देगा कोई अब किसी का example चाहिए बीच में हो जाएगा A company था उसने acquire किया B company को यह B company उड़ गया अब या तो इसको A B company भी बोल सकते हैं या इसको A company भी बोल सकते हैं जो वो लोग decide करें ऐसा कोई टेंचन का बात नहीं है अब यूज़ल इस कॉल्ट है अले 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 अल सामझे गड़ो everybody अब यहां पर Walmart acquires Flipkart आप बोल सकते हो करें अ एफबी WhatsApp is acquisition अब आप लोग बोल सकते हो तो Walmart acquires Flipkart या फिर टाटा अक्वायर्स एर इंडिया अभी क्या हो गया है टाटा एर लाइस तो बोलू भी एर इंडिया लिख रहे है बड़ टाटा नहीं अक्वायर किया एर इंडिया को क्लियर है सब लोग को acquisition क्या होता है जो मैट्व अक्वायर्ड उबर कीट्स वह आ सकता है क्लियर गाइस डन अक्वायर्ड क्या होता है किसी एक एक एंटिटी को acquire कर ले रहा एक बहुत फेमस bonne-reverse acquisition हा ता किसी को पता है तुम्हें लोग नहीं बताओनागा है तुम्हें पे बच्चे थे acquisition किया था and that was Tata, Tata acquired Chorus, कौन सा बता है, Tata Steel acquired Chorus Steel, Chorus Steel probably was the second largest steel producing company and this Tata Steel was sixth largest, तो भी Chorus को बोला बंद कर, चल Tata Steel में acquired हो जा, समझे, Tata Motors acquiring Jaguar, एक वो टाइम पे है न, Tata Motors अच्छे लेवल पे था और Jaguar डाउन फॉल पे था, तो इसलिए वो फिर भी इतना reverse acquisition नहीं था, जितना this, this was huge, huge, now, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मैं खाली एक note लिखवा देता हूं, यहाँ पर खाली एक note लिखवा देता हूं, in Indian context, in Indian context, the term mergers and acquisitions is used interchangeably, is used interchangeably, is used interchangeably, समझ मैं है, यह एक चीज़ का लिए आप लोग को बता देता हूं, कभी-कभी, mergers word use किया, तो acquisition भी हो सकते है, acquisition भी हो सकते है, इंशॉट दोनों साथ में ही, use हो सकते है, बट मेरा फ़र्स आपको बता ना, तो मैंने आपको बता दिया, individually क्या होता है, पटा फट लिखोगे, डन बोलोगे, उसके बाद अपन चलेंगे, लास्ट के ओपर, which is corporate restructuring, go on, write it down everybody. उसके बाद ए में हमें, अपको बता लास, लास, लास्वया के जए हो सकते है, यहां झाल है, कियो ह 26 झाल झाल चलो हुआ क्या ओके नेक्स्ट पे आते हैं अपन लोग and that is corporate restructuring तो corporate restructuring तो बहुत इसमें चीजें involved होती है we can say that it is a process of reorganization of a company तुम लोग ने कमनी का नाम सुना है Vodafone idea सुना होगा मैं पता दू Vodafone idea में मैंने बहुत जाधा investment किया हुआ है मेरे पास average share price होगा उसका 8 आज देख लेंना कितना चल रहा है सो सिख को सही करना येस ये भी एक पार्ट है corporate restructuring का तुम लोग को मैं दूख या थोड़ा बहुत शेयर तुम लोग करोगे इंवेस्ट तो बताओ मैं डिस्केशन करके बताओंगा ऐसा नहीं हवा में बात नहीं करते हैं देखते हैं चलो चलो तुम पर इंट्रेस्ट जादा नहीं है तो तुम इस पर द्यांदो बूप पर द्यांदो हाँ corporate restructuring का मतब होता है process of री ओर्गनाइजिंग अब वो कंपनी का मैनेजमेंट फाइनांस पहुत सरी चीज़ा आती है सहां process of reorganizing a company's management finances operations to improve its efficiency simple or question to improve its efficiency is it similar to its internal reconstruction yes sir so you can write down similar to internal reconstruction इसका best example जैसे मैंने आपको दिया Vodafone idea clear everybody इधर तक किसी को कोई doubt कोई शक नहीं है और भी नहीं चाहिए please copy everybody copy जो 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 आपको जो आपको आपको शेर्ज मेरे हिसाब से तो येस आने वाले दो साल में मुझे तो 30 जाता वाद दीख रहा है अपने कि तने में बच्छेश किया वोड़ा फॉन आइडिया आठ आफ अवने आठ का है अब प्रक्टिकली इसमें बहुत सारे सम्स करने अपने बात बताता हूं मैं आपको कि कैसे बता है कि कोभी कबार कोई चीज करने के लिए उसका एक बैकड्रॉप आना चाहिए अपने तो मर्जर्ज और अक्विजिशिशन है इजी बट इजी तब लगेगा जब कुछ चीज आपकी बेसिक से क्लियर हो तो आज इट इस मैं एफट के मैं तुम लोग की आप बेसिक क्लियर करूं आज मैं मर्जर्ज और अक्विजिशिशन का सम करने वाला हूं या नहीं करवा हूंगा या नहीं I don't know and I'm not even concerned for it as of now but मेरे लिए आज इंपोर्टेंट है कि मैं तुम लो तुम लोग को यह चीज यूज हो नहीं वाली है in fact lifetime यह सब चीजे यह सब वर्ड तुम लोग को यूज करने है in fact यह सब के ओपर तो मैंने काफी अतर का वीडियो भी बनाना चालू कर दिया है और उसी में सबसे पहला है तो अभी मैं लिखवा रहा हूं वी विल फर्स्ट तो कि अपर सम बेसिक्स अफ फाइनस तो हल अस डिवेलप अ स्ट्रौंग फांडेशन फोर इस चैप्र अस्ट्रौंग फांडेशन तो इस सब्जेट ऐस्ट अच्प्ट्र चाप्ट जा आजब सार्ट करेंगे विडा दू मिड़ा n सबसे पहला फंडा जो आप लोगों कर वाना चाहता हूं तुम बताना कर तुम लोगे इसके करवानी वाला है रहे हैं सब कर्वाला से पहला पहला है everybody any idea what is market capitalization जिसको market cap भी बोलते है प्यार से प्यार से क्या बोलते हैं अपनलोग ब्रैकेट में लिख देंगे बैटा इसको अपनलोग प्यार से बोलते हैं इंस्टा शॉट्स पे मैंने समझाया था इसके लिए मनें बता देता हूं एक बंडी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना मार्केट में कितने शैर आविलेबल ट्रेडिग के लिए तो फॉर एक्जामपल में जब अगर बात करता हूं Reliance Industries Limited की तो क्या मुकेश भाइ अम्बानी मुकेश भाइ अम्बानी के पास जो शेर्स है क्या वो भी freely tradable है क्या market में मुकेश भाइ अम्बानी is one of the promoters of the company यार आज सच क्या वो भी freely available है क्या market में trading के लिए नहीं तो क्या उनके जो शेर्स है वो भी market के लिए आएंगे क्या नहीं बट क्या आपके और मेरे पास संकल गास्टिया के पास अगर सौ शेर है क्या वो market के calculation में आएंगे क्या obviously सर समझ रहे हैं आप so it should be freely available to trade इस वर्ड को प्यार से free floated market fully floated shares भी बोलते हैं ठीक है ना पॉबली का आदत क्या है सीधा बोलते हैं नंबर आफ शेर्स मुल्टिप्लाइबल रखने वाला बंदा होगा जैसे आप और मैं तो आपन अपने को तो या कोई चीज पड़ी रहे तो एक दम सिस्टम से पड़ेगी नहीं अभी अंडिस्टेंडिंग यस और नो बोलो चाल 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 लिखते है एक बाद अब शो इट इस इस लिखवा रहुँए यह आप लो नंबर आफ शेर्स नंबर आफ शेर्स फ्रीली फोर त्रेडिंग इन मार्केट मुल्टि युवाइब मार्केट प्राइस पर शेर मतला फिस्ट पर शेर्ट अपन्नों विधर फूरा लिखेंगे इंटु मार्केट प्राइस पर शेर अब मार्केट प्राइस पर शेर क्या होता है प्राइस एट विच इट इस इट इस ट्रेड़ अन stock exchange ठीक है इसको प्यार से क्या बोलते है free float shares आगे है और आने वाल है तब मैं वापस से ये free float सम्झाने में time waste नहीं करूगा ठीक है इसको प्यार से बोलते है पैट इस free floating shares ठीक है अब अब एक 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 आपको दिखा भी देता हूँ है यार मार्केट कैप ऐसा कुछ डालते है अपन लेट सी मार्केट कैप ऑफ रिलाइज जाता है अब देखो मार्केट कैप ऑफ रिलाइज तुमको दिखेगा सोला ट्रिलियन चोड़ दो किजा होता है अपने दिमाग के ऊपर चाहिए गाएगा पट कैसे काल्कुलेट किया यह 2432.05 आपको दिख रहा है multiply by the number of shares freely available in the market उससे आया यह 16.46 उसका मार्केट कैपिटलाइजेशं इसको वर्ड भी लिखा है 16.46 दूरियन के नीचे मार्केट कैपिटलाइजेशन समझ में आ गया practically आपको दिखा दिया है पबलीग चाहिए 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 भूलों तुम्हें आगे नेक्स्ट के उपर आपको सबको समझ में आ गया क्या होता है मार्केट क्या बोल बोल चल चल मैं दुदला क्यों दिख रहा हूं यस चल चल क्लियर है अब नेक्स पे चलते हैं बड़ उसके पहले एक सिंपल फॉर्म में अगर किसी को मार्केट क्या लिखना हो तो क्या है नंबर ऑफ शेर्स मुल्टिप्लाइबाइबाइब मार्केट प्राइस पॉर शेर्ट एंपेश ठीक है दने गाइस बोलो यार अब चलते हैं जयंद कॉंसेट के उपर यारो अब चलते हैं से केंड कॉंसेटे प्रोषा तो तुम लोग मैं ऐसे सुना होगा बट फिर भी मैं बता देता हूं एंट कॉंसेफ्ट इस गाइज और निंग पर शेयर कोई मुझे बता सकता है यह क्या होता है अर्निंग पर शेयर का सिंपल मतलब है कि भाई टोटल कंपनी ने कितना प्रॉफिट कमाया फाइनल प्रॉफ करोगे तो पता चलेगा एक शेर के पीछे कमपणी ने कितना रुपया कमाया और नहीं कितना एक रुपया दो रुपया जो भी है कमाया अब यह देखो मुझे इंड एस की दलिल देने लग गया मुझे थोड़ी पता है इंड एस के हमारे टाइम पर एस 20 हुआ करता था एक्जाम में भी आया था लिखकर आया था मैं हाँ इतना पता है अपने को तो इंड एस का आपने को नहीं पता फाइनांस में पर शेर का मतलब होता है नेट प्रॉफित आफ्टर टैक्स माइनस प्रेफरेंस डिविडेंट डिवाइड बाइड नंबर ओफ एक्विटी शेर्स नंबर ओफ एक्विटी शेर्स अच्छा एवरिबाड़ी मतलब अगर किसी को समझाना हो तो प्रॉफित एंड बाइड पर शेर्स अप्रॉफित एंड पर शेर्स नंबर शेर्स नंबर किसी को समझाना है profit earn per share by shareholders that basically is called as EPS एक share के बीचे कितना कमाया company ने एक तुम लोगा लिक्किया हो गया एक share पर कितना कमाया एकांपना एकिंटा मने दूद्धना एकांपना एकांपना यह लाँ तोर थोड़ अब जो मैं चीज बोलने वाला हुना अगर ये मुझे किसी ने समझा दिया ना तो मैं मान जाएंगा कि हाँ तुम्हारा थोड़ा वक्त फाइनेंस में आइडिया है तुम्हां पी ए रेश्यो ऐसा नहीं यह पी रेश्यो तुम लोग क्या होता है यह मुझे बता यह करके दिखाओ घंट सब्सक्राइब कि दिखाओ कितने टाइम में मेरा पैसा रिसीव होगा जी नहीं उसको बोलता है पी रेश्यो क्या होता है अंश्य आइंस और ब송द है एक रुपीज पर कंपनी कितना पैसा कमाती है थोड़ और एनिबड़ी एल्स गिविए टू मिनिट्स शेर्स कितना महिंगा है थोड़ा क्नेक्ट करो ना तुरो क्या सुनी सुना ही बाते बोल रहे हैं कोई कॉंसेप्ट नी बता पा रहे हैं चलो मैं बतातू ठीक है पीर एशो का मतलब होता है फॉर एवरी रुपी और बाइद कंपनी उसके लिए पब्लिक कितना मार्केट प्राइस देने को रेडी है आइब रुपी और भुषेंचा राइने के रैडी है तो इस एक कंपनी का पी रेशो है 20 ताइमस बतलब एक रुपे कमाने के पीछे शेयरोल्डर उस शेयर के लिए 20 टाइमस पैसा देने को रेडी है तो ऐसी कंपनी का जब EPS 10 रुपया हो जाएगा तो उसका मार्केट प्राइस कितना हो जाएगा बोलो बोलो चल चल तो कब ट्वेंटी टाइमस देने को रेडी है उस शेर के लिए तो एक रुपया है तो बीस गुना के इसाब से पीस रुपया दे रहे हैं तो अगर 10 रुप is equal to for every rupee on for every rupee on how much how much is the investor slash shareholder ready to pay समझें मतलब मतलब अगर एक रुपय का EPS है एंड MPS है उसका 20 तो शेर होल्डर इस विलिंग टू पे 20 times of every rupee earned by the company क्या बता सकते हो कि कौन सी कंपनी का अच की तारिक में पी रेश्यों सबसे जदा है बहुत कॉंट्रोवर्सी में रहती है कंपनी सब्सक्राइब एक रुपय का EPS है तो मार्केट प्राइस पर शेर 20 रुपया हो जाएगा तो अपन क्या बोलते हैं कंपनी का PE ratio equal to 20 times अगर इसी कंपनी का EPS 10 रुपया हो गया देन MPS कितना हो गा अप सब लोग ने सही जवाब दिया 10 इंटो 20 times रुपीज 200 10 इंटो 20 times रुपीस 200 समझ में आई बात है everybody अबड़ी टिक है क्लियर यह सदांसर इस अडाणी बाई सहाब अलगी लेवल का उसका पी रेश्यों चलता है यार समझ में नहीं आते दिमाग काम नहीं करता है यूशली एक पी रेश्यों होगा दसका पंदरा का बीस का पच्चीस का यह अडानी को तो देखो अडानी पावर का तो काम यह देखो अडानी green energy is latest reports and stock price the company's current price to earning ratio is 226 at the end of 22 company had a P ratio of 785 like seriously jeez मतलब एक शेर एक रुपे कमाने के पीछे प्लिक उसको 200 रुपया 700 रुपया तक दे रहे है क्या कूफिया बंती चल रहे बॉस ठीक है that's how it is it is क्या बोल सकते है अपन सो ऐसा है ठीक है समझ में आ गया अचा इससे क्या तुम लोग कोई formula derive कर पाए क्या P ratio का बिट्टा क्या P ratio का तुम लोग कोई formula derive कर पाए क्या एक एक earning में के लिए कितना टाइम्स दे रहा है उसको बोलेंगे मार्केट प्राइज समझ में आया कि डानी का शेयर लेना चाहिए क्या अभी क्या अभी तो पहुंच गया वह अपने लेवल पे फोड़े टाइम पहले लेते तो वह जा था काम मैंने नहीं लिया तो भाई डर रगता है मिरको तो ऐसी कंपनी से मैंने नहीं लिया इसको सट्था केलना है तो ले सकता है तो कैना इस से पी-ई रेशियो का तुम लोग ने इस हिसाब से फॉर्मिला आज बना दिया MPS कितना मार्केट प्राइज है फॉर एवरी अर्निंग दन बाइधा कंपनी अधानी का एक्जाम्पल चाहिए तेरको या पी रेशियो समझना है मनीशा जी सो लिसें लिसें हलो तो यह देखो पी रेशियो मतलब एक शेर के लिए तू कितना रुपया एक अर्मिंग के पीछे तू कितना टाइम्स उसको मार्केट प्राइज देने को रेडी है यहाँ आपे 785 का 220 का 200 का पी रेशियो है अधानी का मतलब एक रुपया अधानी कमाए गाना पब्लीक उसके लिए 200 रुपया देने को रेडी है जस्ट इम्माजिन राइट आपको मार्केट लिको पड़ा झाल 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 कि इधर तक सब लोग साथ में हो मेरे अर्णिंग पर शेयर के लिए आप लोग यह भी लिख सकते हो प्रॉफिट अवेलेबल टू इक्विटी शेयरोल्डर्स दान? बोलो ना या दाने दाने आसा दाने सो फा सो गुड किसी को इधर तक कोई तक लिख इधर पी रेशो इस इक्वल टू MPS अपॉन EPS यह अपन लोग ने फॉर्मिला डिराइव किया भाई ओ भाई सुनो यह क्यों भाई आज अपन लोग ने फॉर्मिला डिराइव किया ध्यान रखना EPS जितना कर रहे हो तुमारा पी जितना टाइम्स है उससे MPS बनता है MPS EPS से डिवाइड होगा तो पता चलेगा किस कंपनी का कितना है कितना टाइम्स कंपनी पप्लिक पैसा देने को रेडि है तो इधर और एक फॉर्मिला इसी का कनेक्शिंग वादा ही फॉर्मिला है MPS इस इकोल टू पी रेश्यो इन्टू EPS अब उसके बाद EPS इस इकोल टू MPS पॉल E रेश्यो तिनो पॉर्मिला लिखलो एक है जब आप जब अब तो और आगे बड़ें ठीक है नेक्स्ट इस के उपर जाता है इसको बलते हैं अपन लोग कॉंसेप्ट हूं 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 टोटल अर्निंग्स पोस्ट मर्जर अब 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 इस दो कंपनी ने सोचा कि हम दोनों का मेल मिला मिलन हो जाना चाहिए तो उसे अब काल ड़ाइज अक्वाइर कंपनी इसका ए और टी इस यह टार्गेट इस यह टार्गेट कंपनी समझी गड़े एवरी बड़ी तो ए जो है हमारी टार्गेट कंपनी इसका का इस यह ट्रोफिट बी फोर मर्जर बी फोर मर्जर था रूपी श ran है ती कंपनी इस ऐतलाइक के टी कंपनी सान्यत लुफोर मर्जर था रूपी सिसगज व्हिल एक है अब ध्यान से सुना आंसर तुम लोग को देना है यहां से सुना आंसर तुम लोग को देना है A company or other T company got acquired बोलो merged बोलो with A company इसका मतरब A company ने टी company को ले लिया ठीक है नाव यू आफ टो टेल पोस्ट मर्जर अर्णिंग्स पोस्ट मर्जर अर्णिंग्स या इसको अपन बोलते हैं net profit of A company आपको जवाब देना है पर कितना आएगा बोलो बोलो telltale very good others very good correct so can I say post merger earnings of or net profit of A company will be net profit या earning of acquirer company before merger plus net profit of target company before merger तो ये था आट लाक रुपए ये था पाच लाक रुपए कि दोनों को मिलाके बन गए पोस्ट मर्जर तेरा लाक रुपए समझे बच्चा समझे बच्च्च प्रीज कॉपी everybody कॉपी एक दम हॉलने हॉलने पड़ाऊंगा आपको टेंसन नहीं मतले नहीं चोड़ दूआपने आपको मेरते हैं कि दो अपक्ण करह massa अपको प्रता पाच ख स्थल jotka दॉ़ाश ओ, एक कि दो किम झाना प्रता आपको लुग हौ़ हुआ है कि अधिक्या तक आगे चलते हैं कि तुर्भ ने कावत सुनिया है कि सिनर्जी होता है सिनर्जी मिलता है एक और एक ग्यारा नई अफ दे मर्जर तो इसलिए कर रहा है कि कुछ बेनिफिट मिल जाए तो समझो नेट प्रॉफिट बिफोर मर्जर है एक कंपनी का आठ लाग नेट प्रॉफिट बिफोर मर्जर है टार्गेट कंपनी का पघलाग और और लोगो कर दो घ्थो दे एर सिनर्जी की त्यूरॉ अन मर्जर और रूपीज फॉर लाग नहीं त्री लाग कैल्क्यूलेट पोस्ट मर्जर रवनेंगे कैल्क्यूलेट पोस्ट मर्जर रवनेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं करते तो यहां पर क्यों करेंगे क्यों प्रॉफिट को टेकवर नहीं करता है अब अगर यह लोग दोनों जॉइन हो गए तो क्या स्मिट क्लाइन प्रॉफिट कमाना छोड़ देगी सब्सक्राइब करेंगे तो यह स्मिट क्लाइन अभी प्रॉफिट तो कमाएगा तो प्रॉफिट तो नहीं कमाएगा जितना अपनी मर्जर था हां मर्जर होने के उसे कुछ और फाइदा हुआ जैसे कि सिर जी गें तो आप लोग कर देंगे जैसा आप लोग नहीं बोला ए प्रॉफर पोस्ट मर्जर अर्निंग्स अफ अक्वाइर कंपनी वह क्या है या पर नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स प्री मर्जर अव ए कंपनी प्लस नेक प्रॉफिट अफ्टर टैक्स टी कंपनी प्री मर्जर प्लस सिनर्जी गेंज साम जी गडू कापी गडू सार सीनर्जी होती क्या है एक बार प्लीज एक्स्प्लेंट जरूर करेंगे बिटा सीनर्जी इन सिंपल टर्म्स होता है एक और 11 मतलब अगर दो कंपनी जॉइन हो रहे है तो ऑफिसली कुछ ना कुछ बेनेफिट होता होगा दोनों को क्या होगा एक कंपनी है यह कंपनी का ऑपरेशन बहुत स्ट्रॉग है यह कंपनी का मार्केटिंग बहुत स्ट्रॉग है अब सपोस्ट दोनों जॉइन हो गए तो ओवरॉल ज्यादा बेनेफिट हो जाएगा शोलते हैं सिनर्जी बेनेफिट इस है यह सम्झेए यह लिए घपन इफ ए यह लिए लिए लगनेवन है डिए लिए वन्यु आपन आट दोनों बेट हो आट स्ट्रॉग् झाल झाल वा क्या बोलो एक बार डेन बोलो तो आगे बढ़ेंगे तुम रोक इधर लिखना है सिनर्जी का मत्रब तु लिखवा देता हूं आओ अधिशनल वैल्यू क्रियेटेड बाया ट्रांसेक्शन गाइस प्लीस कंफिर्म आभी डान आगे बढ़ेंगे जब नेक्स्ट नेक्स्ट कंसेप्ट पे चलते हैं और इस नेक्स्ट कंसेप्ट पे चलते हैं ए है चल्ट सोफ स्कॉंप का मतलब क्या होता है के सब्राइब स्वाप करें लगे थि उसके सब्सक्रम की अनल था ने के स्वॉप मील्स इन स्मपल वर्ड्स एक्स्चेंज़ क्ए इसको नहीं होलता है एक्सचेंज तो और इसको डीटेल में लिखे तो एक्सचेंज ऑप शेर्स यह अधर अपने लिखेंगे इश्यू ऑफ शेर्स भाई अक्वाइर कंपनी अब कितना उसको इश्यू करना चाहिए is the question that swap ratio will answer how much shares should be issued how much shares how much shares should be issued by acquirer company to target company depends on various factors depends on various factors अग्ये जैसे की factors like it could be the market price per share it could be based on earning price per share it could be based on market capitalization it could be net asset value could be any of the factors and etc कोई भी चीज़ के basis पर हो सकता है आब सुनो मेरी बात को ध्यान से सुनना मैं क्या कहने की कोशिश कर ला हूं सुनो अगर मेरे को मैं acquired company या सुनो ना तुम acquired company हो मैं target company तो तुम मेरे को acquire करना चाहते हो कितना shares दोगे मेरे को क्या basis पर मेरे को shares दोगे कुछ तो basis set करना पड़ेगा कुछ तो factor set करना पड़ेगा या तो भाई market price के basis पे दे दो या तो earning price के basis पे या market capitalization या net asset value या etc कुछ ना कुछ basis पे तो आप दोगे ना रहा कि ना तो that basically is or will be given in the question और उसके basis पे अपने को पता चलेगा कि भाई ठीक है इतना शेर्स दिया है अभी क्लियर क्या होता है swap ratio exchange ratio अभी तो लंबा गेव है समझाते जाओंगा तो तुम लोगों समझेगा डोंट वरी है तो तो थोड़ा और आगे clarity के साथ लिखते हैं कि एक्जांपल कि एक्जांपल कि एक्जांपल कि एक कंपनी लिखूंगा FRQ, acquire or N, target. A company wants to acquire T company and has offered a swap slash exchange ratio of one is to two इसका interpretation बताओ come on so अपन यहाँ पर दिखेंगे one is to two means अब आप मुझे बताओगे इसका मतलब क्या होगा एक शेर का दो के बदले थोड़ और clarity के साथ अब यहाँ पर होने क्या वाल है क्या नहीं से सी यहाँ पर क्या लिक अपन लोग ने issue of shares by acquirer company to target company acquirer company target company को बोलेगी ले भाई मेरे शेर ले और मेरे पास आजा तू इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब यह होता है one is to two means one share of acquirer company for every two shares of target company समझे क्या इधर एक्जांपल वन एक कंपनी 20,000 shares टी कंपनी 30,000 shares ज्यांसे सुनना swap ratio ठीक है company का swap ratio यह लोग ने दिया है one is to two one is to two का company ने swap ratio दिया है अब अपने को यहां पर बताना है guys अपने को यहां पर बताना है that total merger के बाद एक company के पास कितने shares रह जाएंगे so अब यहां पर requirement अपने को बुच रहा है requirement अपने को बुच रहा है total shares of a company इसको थोड़ा formula में डालना है तो कैसे डालोगे चलो यहां पर तुम्हें समझ में आता है मेरेको यह तुम लोग है ना basic calculation किया 1 is to 2 तो अगर यहां पर इसका 30,000 है suppose टी company का 30,000 shares है तो क्या ratio में जा रहा है 1 is to 2 so 15,000 shares मिलेगा बढ़र है so therefore a company pre-merger कितना shares 20,000 plus tea company post-merger 15,000 shares total कितना हो गया total shares 35,000 shares समझ में आया formula में इसको कैसे बता होगे total shares of a company क्या गया यह मतलब अको है रहा 35,000 बैकेट में लिप देने का post-merger formula क्या बैठा formula क्या बैठा swap ratio का formula क्या बैठा नहीं बताता हूँ नहीं बताता हूँ number of shares of target company into swap ratio बराबर के नहीं समझे की नहीं बोलो बोलो समझे की नहीं clear everyone clear clear next फिर मैं डालता हूँ तुमारे आगे example number two example number two A company 45,000 T company A company 40,000 T company 50,000 60,000 swap ratio 4 is to 5 come on बोलो आपको बताना है shares after swap ratio बोलो क्याएगा बोलो क्याएगा 88,000 very good यादव जी फूद बढ़िया शाब बाज यह कैसे करेंगा अपन लोग देखो number of shares of T company कितने 60,000 into swap ratio 4 by 5 4 by 5 तो आता है 48,000 shares clear everybody so total कितना हो जाएगा 40,000 तो थाई अब और 48,000 48,000 shares given by A company to T company 88,000 Shares एई सम्झेगड़ू भाईरो clear हुआ के नहीं पेले वो बता पर आगे की बात करूँगा मैं तुमारे साथ clear everyone so इसको भी मैं एक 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 फॉर्मिला में डाल देता हूँ के भाई सुनो total shares of acquirer company post merger is acquirer company own shares plus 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 new shares of acquirer company given to target company बराबर है एंड यह calculate कैसे करते हैं यह calculate कैसे करते हैं so it is total number of shares of acquirer company post merger is a plus t which is calculated as number of shares of acquirer company plus number of shares of target company into swap ratio is the तियरे वाई करण मेल आता है तो एक्डम है भी लगता है यह कितना easy कुदी दो में तुम लोग ने 48,000, 88,000 सा बता दिया अपने तो फर्ज निपाना पड़ता है ना यह कल उटके तुम ना लोग और मिलाने लिका सबस्क्राइब एविवान बोलो टेल टेल समझ में आ रहा है सबको क्लियर भी हो रहा है आगे बढ़ेंगे कॉंसेप्ट नंबर थ्री पे अरे कॉंसेप्ट कर वालो फिर करेंगे हैं ओलो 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 बस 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 मेरा बच्च बस हो रहा है खतम हो रहा है बिटा एक है डोंट वाली डोंट रहा है चला आजाओ देट कॉंसेप्ट नंबर थी इस एप्स पोस्ट मर्जर कैसे कैलक्योट करेंगे आओ दिखाता हूं बस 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 मेरा बच्चा बस होती है रहा होने को यह होने को यह चला एक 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 जामपल के तरू बताता हूं फिर फॉर्मिला में इसको तब्दिल कर लेंगे कंवर्ट क थोड़ा ही थोड़ा ही थोड़ा ही थोड़ा ही ना से एक जामपल से मैं बता रहा हूं तुम लोगों ना तो आज़ा हूं सपोज यह हैं यह लिमिटेड और दूसरी कंपनी है टी लिमिटेड अक्वाइर टार्गेट अर्णिंग आफ्टर टैक्स पाच लाक और दो लाक नंबार ओफ शेर सी बीसी बात है प्री मर्जट वन लैक फिफ्टी ताउजन सिनर्जी गेंग रुपीज सेवेंटी ताउजन स्वाप रेश्यों 0.5 आप लोग को फिलाल खाली इतना बताना है रिक्वाइट रिक्वाइट पाट बता तो आपको आप लोग को बताना है और निंग्स आफ्टर मर्जर बर भी फिल अीजट सिनर्दिन वेशन व्ली मर्जट प्रीजट वीजट्त फ्रायमे Whiteений ख्रीजर ओय। फिल्र। कट्री ताउट प्रीजट ताउड धिलांक झाल करूं स्टार्ट वेरी गोड तुमारे अंसर अच्छे लग रहे हैं मुझे अच्छे लग रहे हैं मुझे स्टार्ट करता हूं एक एक करके सबसे पहला टोटल अर्निंग मैं निकालता हूं ओस्ट मर्चर तो वी विल राइट यह प्लस पी क्या हैगा चैना इसे टोटल वी 5 लग प्लस 2 लग प्लस 1 लग उपल टो 8 लग रुपी गज़ को प्लस 2 लग रवा चैना इसे टोटल नुमर अव शैर्स पोस्ट मर्जर सेवन्टीफाइड के सिनाजी सिनाजी के सेवन्टीफाइड था हुझा अब बोलो अब बोलो कुछ मेरा इगो हट नहीं करने का तुम नहीं करने का तुम अब बोलो अब बोलो आए बड़े तो हम आपका बला कर रहें उपर से आप इतना हुश्य अरिमान हां मेरा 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 एक्जामपल करेगा मैं इसा चलो टोटल नंबर आव शेयर पोस्ट मर्जर सो प्री मर्जर एक का कितना था फिर्टी का कितना था प्लस अब इसके बाद क्या करेंगा अपन लोग के नाइस से अब स्वाप मारेंगे टी के उपर टी का कितना शेयर से बिटा टी का शेयर से पच्चास अच्छा इंटू अपन क्या करते हैं स्वाप रेशियो 25,000 शेयर्स टोटल हो जाएगा वन लाइक ट्वेंटी फाइब तॉजएंड शेयर्स वाप बस बस दो में हो रहा है कि अरे इसको क्या हो गया तो अच्छा चल रहा था दो में बस चल अब सेकेंट थर्व तर्व और और क्या और क्या और क्या दूण सकते हैं और एप EPS of a pre-merger बोलो निकाल सकते हो क्या definitely sir इतना हैगा EAT upon number of shares मतलब 5 बराबर एक नहीं पाच लाक डिवाइड बाई एक लाक शेयर्स इकवल रूपीज 5 पर शेयर्स ना फिर EPS of T pre-merger निकालो तो एक पर इतना है दो लाक डिवाइड बाई पच्छास अजार पर शेयर्स चालो दो लाक डिवाइड बाई पच्छास तो लार्स कितना हो गया रूपीज पोड़ पर शेयर्स टन यह भी क्लियर अपने को यह सर फिर लास्ट जिसके लिए यह में किया है EPS of a company post-merger it will be earning after tax post-merger upon number of equity shares post-merger total number of shares है अपने पास earning after यह है तो 1 upon 2 कर देंगे तो answer आ जाएगा equal to rupees 8 lakh divided by 1 lakh 25,000 shares equal to yes rupees 6.4 per share अच्छा है अच्छा है everybody क्लियर इदर तक सबको क्लियर है अच्छा है सो बस एक लास्ट कंक्लूजन लिखवा देता हूं concept number 3 का formula बनेगा EPS post-merger क्या आएगा earning after tax of A pre-merger plus earning after tax of B sorry of T pre-merger plus synergy gains divided by divided by divided by number of shares of A plus number of shares of T into swap ratio of done formula के साथ अबलत है पबलेक समझ में आई बाते सारी sorry sorry किस आरी समय में आरी है questions और अब देखो पी कंपनी वाले कितने खुश हो जाएंगे चार रुपे का EPS था अब 6.4 हो गया एंपनी वाले भी खुश हो जाएंगे पांच रुपे का EPS था अब 6.4 हो गया समझे एकदम clear everybody दिमाग में एकदम set हो गया सबको इधर तक any questions anyone oh well so fast a good that's great बढ़िया बहुत बढ़िया लिखना है लिखलो तीन concept आज अपनी हो गये market cap हो गया EPS P ratio equal multiple करेंगे तो MPS समझ में आ गया Mergers क्या होता है acquisition क्या होता है corporate restructuring क्या होता है वह समझ में आ गया तो brick by brick अपने लोग ने आज अच्छा चीज complete कर दिया मेरी तो इच्छा थी कि आज तुम्हों को एक दो संभी करवा simple simple वाले basic basic वाले ठीक है अब तुम लोग busy लोगों बड़े लोगों अख्षय good idea good idea फेले तुम लोगे लिखलो दिले दिले चलो करते हैं तुम्हों के ideas को implement अहां नहीं करवा रहा हूं बबाँ आए नहीं करवा रहा हूं चालो ठीक है तुम्हों फिर टेंचन नहीं रहेगा इसका क्या बोलते हूं ठीक है चालो पॉसार करेंगे तुम्हारे सब पॉइंट्स रिलेटिंग टू टाइमिंग्स होएगा हां शीवां तू कुछ साजेशन दे रहा था अच्छा इवनिंग वाला ओके ठीक है अश्यवाइए अच्छा आउ अच्छा पेड़ा है अच्छा इस वे बाबाइए नोट्स अप्रोड कर रहा हूं कॉपी कर ले ले ना कल मॉनिंग में जिए थैंक्यू अच्छा इस जिएू।